नमस्कार मैं हूँ वसीर मकरम हाजिर हूँ मैं इस वक्त की सबसे बड़ी खबर के साथ CIV इंडियाने उस पर अलबेंडा जोल दवा खाने से दो मासूम बच्चियों की मौत यूपी सरकार दोरा आगन बाडी के दोरा प्रतेग विद्यालियों में बच्चों को खिलाने के लिए इलबेंडा जोल दवा भेजी गई थी जहां दवा खाने से दो सगी बहनों की मौत हो गई इमामला फतेबुर जिले के बिंदगी कोतवाली छेतरे के मडराओ गाओं का है जहां सुधीर पाल की दो जुड़वा बच्चिया जिनकी उम्र पांच वस थी जिनका नाम शिरया और स्रिष्टी था जो की गाओं के ही सुरस्पती विद्या मंदर स्कूल की यलकेजी की छात्रा थी शुक्रवार को दोनों बहने स्कूल पढ़ने गई थी वहीं पर स्कूल द्वारा कीड़ा मारने की दवा एलबेंडा जोल खिलाए गई देर शाम दोनों बहनों की हालत बिगड़ने लगी जिसके बाद आज सुबह हालत अधिख खराब होई तो परिजन आनन फानन में उन्हें निजी वाहन से जिला स्पताल ले जा रहे थे लेकिन रास्ते में ही दोनों बहनों की मौथ हो गई दोनों बच्चीों की मौत होते ही परिजनों में कहरा मच गया वहीं परिजनों का रोरोकर बुरा हाल है मृतक बच्चीों के पिता मुंबई में ट्रक चला कर अपने परिवार का भरन पोशन करते हैं इस मामले में सियमू एक ही अगरुवाल का कहना है कि ये दोनों बच्चियां पिछले खपते से बीमार थी दोनों बच्चियों ने एलबेंडा जोल की दवा स्कुल में खाई थी लेकिन इस दवा से मौत नहीं हो सकती फिलहाल गाउं में टीम भेज दी गई है और जांच के बाद ही घटना का कारण का पता चलेगा प्रास्ते में दम तोड़ दिया और एक खते पूर अस्पताल तक पहुंच पाई दम तोड़ दिया हमारा नाम है तुम्हारा कहां पढ़ते हो अच्छा क्या हुआ तकल दवाई खाई तुमनों तुमको भी दी गई थी किस कच्छा हम पढ़ते हैं अच्छा तो क्या हुआ इसकोल गई थी वहां दवाखिड़ा खिलाई गई घराक उनका पेट दर्द हुआ इसके बाद बस आम फटेपुल लेगा बस दोना बच्चियां फटाम हो गए दोस्रे आपका क्या नाम है आर्टी मैंने इसके बाद में तरहकी कात कर रही है तो यह बच्चे साथ दिन से बिमार थे और हालके इन अल्वेंड़ जौल ली है लेकिन अल्वेंड़ जौल इतनी सेफ ड्रग है कि इससे कभी डैथ रपोर्टेड नहीं है तो कौज अब इनकी मत्ति क्यों हो यह इसके लिए मैं अब इसके कोई जानकादी नहीं है अब इसकी कोई जानकादी नहीं है मैं टीम भीजी है और असली रिपोर्ट उसमें आ जाएगी कितने बच्चियों की माँत है दो बच्चों की माँत रिपोर्ट है क्या उमर होगी इनकी अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी तो खबर को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथी स्क्रीन पर दिखरें घंटी को दबाएं ताकि आप तक हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें झाल